बड़ा सोचो, जल्दी सोचो और आगे की सोचो क्योंकि विचारों पर किसी का भी एक अधिकार नहीं है ऐसा कहना है धीरोभाई अंबानिका जिन्होंने एक साधारण परिवार से दुनिया के सबसे अमेर इंसानों में से एक होने का संगर्स भरा रास्ता तै किया बहुत कम लोग जानते होंगे कि धीरोभाई का वास्तविक नाम धीरज लाल गुवर्धन दाज अमबानी है धीरोभाई का जर्म 28 दिसंबर 1932 को गुजरात के चोरवाड गाउं में हुआ था हाइ स्कुल में ही उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी और उसके बाद पकोड़े बेचना सुरू कर दिया दोस्तो धीरोभाई का मानना था कि पैसे से पढ़ाई का कोई संबन नहीं है क्योंकि ये जरूरी नहीं कि दुनिया में एक पढ़ा लिखा इंसान ही पैसे कमा सकता है कुछ सालों तक घूम घूम कर पकोड़े बेचने के बाद सन 1948 में 16 साल की उम्र में वे अपने भाई रमडिक लाल की साहता से अपने एक दोस्त के साथ यमन के एडेन सार काम करने चले गया एडेन पहुँचकर उन्होंने पहले पेट्रोल पम पर काम किया फिर कुछ दिनों बाद उसी कमपनी में कलरकील पोश्ट पर 300 रुपे प्रतिमाह के वेतन पर काम करने लगे वो अपने दिन भर के काम के बाद भी कोई ना कोई पार टाइम काम करते रहते थे जिसे उनके साथियों में उनके पास सबसे ज़्यादा पैसा था लेकिन फिर भी उनके दिमाख में कही न कही रहता था कि उन्हें अगर अमीर बनना है तो अपना खुद का बिजनस करना ही होगा और बिजनस के लिए पैसे तो चाहिए होंगे कई जगों अपर काम करने के बावजूद उन्होंने कभी भी अपने काम में कमी नहीं की और पूरी मेहनत और लगन से अपने दाइत्तों को पूरा किया इसलिए काम से खुसो कर कमपनी के मालिक ने उनका प्रोमोशन एक मैनेजर की पत्पि कर दिया लेकिन थोड़े दिन उस काम को करने के बाद उन्होंने काम छोड़ दिया और अपनी वतन हिंदुस्तान चले आए क्योंकि उनकी दीमाग में तो कुछ और ही चल रहा था 1955 में उन्होंने 15,000 रुपे लगा कर अपनी चचेरे भाई चंपक लाल दमानी के साथ मिलकर मसालों के निर्याद और पॉलिष्टर धागे के आयात का बिजनस से स्टार्ट किया उनके मेहनत के दम पर अगली कुछ सालों में कंपनी का टर्नोवर 10,000,000 रुपे सालाना हो गया उस समय पॉलिष्टर से बने हुए कपड़े भारत में नए थे और यह सूती के मुकाबले लोगो द्वारा ज्यादा पसंद किया जाने लगा क्योंकि यह सस्ता और टिकाओ था और इसमें चमक होने के कारण पुराने होने के बाद भी यह नया जैसा दिखाई देता था और लोगों दोरा पसंद किये जाने की वज़े से जल्द ही उनका मुनाफ़ा कई गुना बढ़ गया कुछ वर्सों के बाद धीरु भाई अमबानी और चंपक लाल दमानी की व्योसाइक साजदारी समाप्त हो गई क्योंकि दोनों के स्वभाव और व्यापार करने के तरीके बिल्कुल अलग थे लेकिन धीरु भाई ने कभी भी पीछे मुण कर नहीं देखा और देखते ही देखते उन्होंने समय के साथ चलते हुए टेली कॉम, एनरजी, एलेक्टिसिटी और पेट्रोलियम जैसे व्यापार में कदम रखते गए आप उनकी सफलता का अनुमान इसी बात से लगा सकते हैं कि आज धीरु भाई के कंपनी में 90 हजार से अधिक करमचारी कारे रहत हैं और भारत में उनकी कंपनी आज भी टॉप पर है दोस्तों अगर समय की मांग के अनुरूप आपने अपने आपको ढाल लिया ना तो कुछ भी असंभव नहीं रह जाता 6 जुलाई 2002 को धीरु भाई अमबानी ने दुनिया से विदा ली लेकिन उनके स्वभाव और विनम्रता की वज़ा से वो आज भी लोगों की दिलों में जिन्दा है धीरु भाई का कहना है जो सपने देखने की हिम्मत करते हैं वो पूरी दुनिया को जीत सकते हैं हम दुनिया को साबित कर सकते हैं कि भारत एक सच्छम राष्ट है और हम भारतियों को प्रतियोगिता से डर नहीं लगता आपका बहमूल इस समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनुबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नई inspirational और motivational वीडियो के साथ आता हूँ दोस्तो अगर आप हमारे वीडियो को मिस्त नहीं करना चाहते तो ग्रिपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद